नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Express. मैं हूं आपके साथ स्वाति शुक्ला कुमार। झारखंड की सियासत से जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, champai soren आज थाम सकते हैं भारतीय जनता पार्टी का दामन। तो जेएमएम में हुए अपमान से आहत हैं champai soren. रविवार से दिल्ली में मौजूद हैं champai soren. बीजेपी के कई बड़े नेताओं के संपर्क में है चंपई। तो चंपई के साथ छह विधायकों के भी बगावत की खबर सामने निकल कर आ रही है। तो बड़ी जानकारी देखिए सामने निकल कर आ रही है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री champai soren भारतीय जनता पार्टी में आज शामिल हो सकते हैं। रविवार से दिल्ली में मौजूद हैं champai soren. कई बड़े नेताओं के संपर्क में हैं चंपई में। तो देखिए चंपई के साथ छह विधायकों के भी बगावत की खबर सामने निकल कर आ रही है। झारखंड की सियासत से जुड़ी ये बड़ी जानकारी, champai soren आज थाम सकते हैं बीजेपी का दामन। तो इससे पहले हमने देखा किस तरह से champai soren की तरफ से पोस्ट करके कहा गया कि जेएमएम में उनका अपमान किया गया, तिरस्कार किया गया। उन्होंने अपना प्रोफाइल बायो भी चेंज किया सोशल मीडिया प्रोफाइल में। और अब देखिए बड़ी जानकारी, आज बीजेपी में शामिल हो सकते हैं champai soren. छह विधायक भी champai soren के साथ आ सकते हैं। फिलहाल देखिए रविवार से दिल्ली में ही मौजूद हैं champai soren और ये कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेताओं से संपर्क में हैं। तो ग्राफिक्स के जरिए इस पूरे घटनाक्रम से जुड़ी अहम जानकारियां चलिए आपको बता देते हैं। और आज हम खबर की बात करें तो आज झारखंड की सियासत में खेला होबे के आसार है। चंपई आज थाम सकते हैं भारतीय जनता पार्टी का दामन। बीजेपी के कई बड़े नेताओं के संपर्क में champai soren हैं, साथ ही छह विधायकों के भी साथ होने की खबर है। वहीं कल रविवार से ही दिल्ली में champai soren ठहरे हुए हैं। ऐसे में देखिए अटकलें तेज नजर आ रही है कि champai soren आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं। तो आज थाम सकते हैं बीजेपी का दामन चंपई। बीजेपी के कई बड़े नेताओं से संपर्क साधे हुए हैं चंपई। वहीं छह विधायकों के भी साथ होने की खबर सामने निकल कर आ रही है। आपको बता दें रविवार से ही दिल्ली में champai soren की मौजूदगी है। ऐसे में ये जानकारी कि आज झारखंड में खेला हो सकता है। तो इसको लेकर सियासत भी हमने देखी किस तरह से जेएमएम की तरफ से मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा कि पार्टी को तोड़ा जा रहा है, परिवार को तोड़ा जा रहा है, इस तरह के आरोप उनकी तरफ से लगाए गए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पैसा दिखता है तो नेता ऐसा करते हैं।
लेकिन चंपई सोरेन की तरफ से बड़े आरोप लगाए गए। उनकी तरफ से कहा गया कि उनका तिरस्कार हुआ है, अपमान हुआ है, क्योंकि आपको बता दें हेमंत सोरेन के जेल जाने के बाद चंपई सोरेन प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे और जैसे ही हेमंत सोरेन जमानत पर रिहा हुए, चंपई सोरेन से वापस ले ली गई सत्ता। ऐसे में देखिए कयास यही लगाए जा रहे थे कि जल्द ही चंपई सोरेन जेएमएम से अलग हो सकते हैं। और देखिए अब बड़ी जानकारी सामने निकल कर आ रही है कि आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं चंपई सोरेन। हमने जेएमएम नेताओं का भी बयान सामने देखा, उसमें प्रवक्ताओं का ये कहना था कि अगर चंपई सोरेन ऐसा करते हैं तो ये आत्मघाती होगा। लेकिन चंपई सोरेन क्या राह अपनाते हैं देखना महत्वपूर्ण होगा। आपको जानकारी दे दें, भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेताओं से चंपई सोरेन संपर्क में हैं। तो देखिए चंपई बागी हैं, अब संकट में सोरेन है। दरअसल झारखंड में पिछले 24 घंटे से सियासी उठापटक जारी है और इस बीच चंपई की अदावत बगावत में बदल गई है। कल रविवार को चंपई सोरेन कोलकाता से दिल्ली पहुंचे। कहा यह भी जा रहा था कि कोलकाता में चंपई की मुलाकात शुभेंदु अधिकारी से हुई, जहां पर लगभग डील फाइनल हो गई थी। दिल्ली पहुंचने के बाद एयरपोर्ट पर चंपई ने सभी चर्चाओं पर एक बार तो विराम ही लगा दिया, जब उन्होंने कहा कि जहां हूं वहीं हूं, दिल्ली अपने पर्सनल काम से आया हूं। लोगों को लगा कि जेएमएम टूटने से बच गई और हेमंत सरकार पर कोई खतरा नहीं है, जिसके कुछ ही देर बाद चंपई की बगावत की पहली झलक सोशल मीडिया एक्स पर नजर आई और जब उन्होंने अपने बायो से जेएमएम लीडर और मंत्री हटा दिया, उसके कुछ ही देर बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जेएमएम में हुए उनके अपमान की पूरी कहानी उन्होंने शेयर की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि उनके साथ अपमान हुआ है, उनका उनका तिरस्कार हुआ है। ये पोस्ट जो आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये पोस्ट किया गया चंपई सोरेन की तरफ से और इस पोस्ट में उन्होंने अपना दर्द बयां किया है। तो देखिए ये चार अहम तस्वीरें, कल जिस तरह से दिल्ली पहुंचे थे चंपई सोरेन, उनकी तरफ से कहा गया पहले कि जहां हूं वहीं हूं, अपने निजी काम से दिल्ली आया हूं। वहीं एक्स पर उन्होंने बायो हटाया और उसके बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह पोस्ट उनकी तरफ से किया गया अपने दर्द को बयां करते हुए।
तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर छलका चंपई सोरेन का दर्द, सीएम रहते हुए मेरे कार्यक्रमों को रद्द किया गया, लोकतंत्र में सीएम पद का अपमान किया गया, मुझे बिना बताए विधायक दल की बैठक बुलाई गई, मुझे लगा पार्टी में मेरा कोई अस्तित्व नहीं है, जेएमएम में मुझे अपमान और तिरस्कार से मैं आहत हूं। तो ये बातें चंपई सोरेन की तरफ से कही गई है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने ये दर्द उनका बयां किया है। ये लंबा पोस्ट उनकी तरफ से किया गया। तो उन्होंने कहा कि मुझसे बिना पूछे विधायक दल की बैठक बुला ली गई। तो देखिए, जिस तरह से चंपई सोरेन के हाथ से सत्ता छीन ली गई एक झटके में, बिना किसी इंफॉर्मेशन के। हालांकि देखिए, चंपई सोरेन को ये कहीं ना कहीं मालूम ज़रूर होगा क्योंकि अब hemant soren बाहर हैं तो कभी भी उनकी सत्ता छिन सकती है। लेकिन जब वो मुख्यमंत्री भी थे तब भी ये जानकारी सामने निकल कर आ रही है कि उनके कई कार्यक्रमों को रद्द कर दिया जाता था। और अटकलें ये भी तेज थी उस दौरान कि आ, उस समय hemant soren की पत्नी को ये पोजीशन दी जा सकती है। वहीं देखिए, अब बड़ी जानकारी, आज चंपई सोरेन भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं। चंपई सोरेन की तरफ से ये पोस्ट किया गया। उन्होंने कहा कि मेरे कार्यक्रमों को रद्द किया गया, लोकतंत्र में सीएम पद का अपमान किया गया, मुझे बिना बताए विधायक दल की बैठक बुलाई गई, मुझे लगा कि पार्टी से मेरा कोई अस्तित्व पार्टी में नहीं है, जेएमएम में हुए अपमान को और तिरस्कार से मैं आहत हूं। चंपई सोरेन की तरफ से उनके दिल की बातें बयां करता हुआ ये पोस्ट किया गया। तो इस पोस्ट से अंदाजा लगाया जा सकता है कि जेएमएम और चंपई सोरेन के बीच अब रिश्ते खत्म होने की कगार पर, या ये कह सकते हैं कि खत्म हो चुके हैं। हालांकि जेएमएम कह रहा है कि चंपई सोरेन अभी पार्टी में हैं और कल हमने बयान भी सुना चंपई सोरेन का, उन्होंने कहा कि मैं जहां पर हूं वहीं पर हूं। तो दूसरी तरफ देखिए, ये कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के कई सीनियर लीडर्स से चंपई सोरेन की नेगोशिएशन चल रही है, बातचीत चल रही है। तो वहीं चंपई सोरेन के बागी तेवर को लेकर गोड्डा में झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने जनसभा को संबोधित करते हुए बीजेपी पर इशारों ही इशारों में निशाना साधा है। hemant soren ने कहा है कि ये परिवार तोड़ने का काम करते हैं, पार्टियां तोड़ने का काम करते हैं, ये लगातार विधायकों को तोड़ रहे हैं। पैसा ऐसी चीज है कि नेताओं को इधर से उधर जाने में देर नहीं लगती।
ये लोग गुजरात से, असम से, महाराष्ट्र से लोगों को ला करके यहाँ आदिवासी, दलित, पिछड़ा अल्पसंख्यक के ऊपर जहर बोने का काम करता है और एक दूसरे से लड़वाने का काम करता है। समाज तो छोड़ो, ये घर भी फोड़ने का काम करता है।
पार्टी तोड़ने का काम करता है। आए दिन कभी इस विधायक को खरीद ले, कभी उस विधायक को खरीद ले। और पैसा ऐसा चीज है कि नेता लोग का तो ऐसे ही उन लोग को इधर उधर घसीटने में उन लोग को देरी नहीं लगता है। खैर कोई बात नहीं, हमारा India गठबंधन की सरकार 2019 से निरंतर जनता के बीच में खड़ी है। आज इस कोरोना महामारी में हमारा तीन तीन मंत्री निकल गया। आपकी जान बचाने के लिए हमारे तीन तीन मंत्री मारे गए और उसके एक मंत्री की बेवा महिला बेबी देवी जी आज हमारे मंच में खड़ी है।
तो वहीं झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, चंपई सोरेन के लिए जीतन राम मांझी की तरफ से पोस्ट किया गया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जीतन राम मांझी ने पोस्ट किया। उन्होंने कहा कि चंपई दा आप टाइगर थे, टाइगर हैं और टाइगर ही रहेंगे। एनडीए परिवार में आपका स्वागत है, जोहार टाइगर। तो देखिए, जीतन राम मांझी की तरफ से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया गया। एनडीए परिवार में स्वागत करते हुए उन्होंने कहा कि टाइगर का स्वागत है, आप टाइगर थे, हैं और रहेंगे। तो चंपई सोरेन के लिए जीतन राम मांझी की तरफ से ये पोस्ट किया गया है, जो आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो देखिए, चंपई दा आप टाइगर थे, टाइगर हैं और टाइगर ही रहेंगे। एनडीए परिवार में आपका स्वागत है, जोहार टाइगर। जीतन राम मांझी की तरफ से इस पोस्ट के जरिए ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब जेएमएम और चंपई सोरेन अलग-अलग रास्तों पर, और अब चंपई सोरेन ने भारतीय जनता पार्टी एनडीए का साथ जल्द ही अपनाते हुए वो नजर आएंगे। तो वहीं संजय राउत का चंपई के बहाने बीजेपी पर बड़ा हमला, जेएमएम को तोड़ने की रची जा रही है साजिश, Hemant soren को हटाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। संजय राउत ने ये बातें कही। महाराष्ट्र और झारखंड में इसलिए चुनाव किए गए स्थगित, तो झारखंड में अस्थिरता लाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। बीजेपी को महाराष्ट्र झारखंड में हारने का डर है, लाडला भाई योजना से वोट खरीदना चाहते हैं। तो संजय राउत की तरफ से ये प्रतिक्रिया सामने निकल कर आई। तो ऐसे में देखिए, भारतीय जनता पार्टी पर उन्होंने जेएमएम को तोड़ने का आरोप लगाया।
उनको।
देखिए, महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव इसलिए समय पर नहीं हो रहे हैं या आगे की तारीख वो लोग कर रहे हैं, ये इसलिए कि चुनाव से पहले ये लोग hemant soren जी को मुख्यमंत्री पद से उतारना चाहते हैं, उनकी पार्टी तोड़ना चाहते हैं, उनके पार्टी में और राज्य में अस्थिरता लाने चाहते हैं, इसलिए झारखंड में चुनाव नहीं हो रहे हैं। उनको समय, टाइम चाहिए। देखिए, चंपा सोरेन कल गए और आज क्या बोल रहे हैं। महाराष्ट्र में भी यही है, झारखंड और महाराष्ट्र में उनको हारने का डर है। बीजेपी दोनों राज्यों में बुरी तरह से हार रही है। महाराष्ट्र में तो उनका सुपड़ा साफ होने जा रहा है, तो उनको और टाइम चाहिए।
तो champai soren के भारतीय जनता पार्टी में जाने की अटकलों को लेकर झारखंड कांग्रेस अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने अफवाह और अटकलें कही है। ये वो दिल्ली निजी दौरे पर आए हैं। उन्होंने कहा कि आपको उनका पूरा बयान सुनवाना चाहिए, सुनना चाहिए। तो क्या कहा उन्होंने, चलिए आपको सुनवाते हैं।
दिल्ली पहुंचते ही उन्होंने कहा कि मैं निजी दौरे पर आया हूं, बेटी से मिलने आया हूं। आप लोगों ने यह भी दिखाया कि पांच सात विधायक उनके साथ हैं, चौदह विधायक हैं। आपने एक भी विधायक का नाम हमको बता दीजिए जो उनके साथ अभी आए हैं। वो अपने व्यक्तिगत काम से आए हैं, उसको अफवाह फैला करके, न्यूज तिल का ताड़ बना करके ये सारे चीज को अफवाह फैलाया जा रहा है। वह एक जेएमएम के और गठबंधन के बहुत ही समर्पित निष्ठावान नेता रहे हैं, कोल्हान टाइगर कहलाते हैं। गठबंधन ने उनको सदैव सम्मान देने का काम किया है। हमको नहीं लग रहा है वह इस सम्मान को छोड़ के और अपनी जो शुरू से जिस पार्टी में है वह छोड़ के कहीं जाने वाले हैं।
और विस्तार से जानकारी के साथ मेरे सहयोगी मोहित हमारे साथ जुड़ गए हैं। मोहित, देखिए, विपक्ष यकीन नहीं कर पा रहा कि champai soren पार्टी छोड़ने वाले हैं, लेकिन champai soren क्या आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं? इसको लेकर क्या जानकारी आपके पास?
देखिए स्वाति, आपको बताना चाहूंगा कि अफवाहों का बाजार बहुत तेजी से गर्म है और जब जीतन राम मांझी की बात चल रही थी तो उस समय भी ये था कि जीतन राम मांझी आज शामिल होंगे, कल शामिल होंगे, उसके बाद ये हुआ कि अपनी पार्टी का विलय कर लेंगे। तमाम सारी चीजें जब हम दिल्ली में होते हैं तो दिल्ली के गलियारों, गलियारों में सत्ता के शिखर के सत्ता का जो शिखर होता है वहां तक पहुंचने के लिए कोई भी पार्टी, कोई भी पार्टी का नेता एक नई पार्टी लिखने की हर दिन कोशिश करता है और यही हो रहा है अब champai soren के मामले में। champai soren से कल जब पूछा गया कि क्या आप बीजेपी में शामिल हो रहे हैं तो champai soren ने कह दिया कि साहब मेरी बेटियां यहां रहती हैं, मैं उनसे मिलने के लिए आया हूं, क्या नहीं आ सकता क्या? और आप एक बात समझिए, उसके बाद जीतन राम मांझी का ट्वीट जिसका जिक्र आप भी थोड़ी देर पहले कर रहे हैं, जीतन राम मांझी ने कहा कि चंपई दा आप हमारे लिए टाइगर हैं, टाइगर थे, टाइगर रहेंगे, आपका बीजेपी में स्वागत है। लेकिन स्वाति सवाल यह है कि आप टाइगर तो हैं, लेकिन क्या आप रॉयल बंगाल टाइगर बन पाएंगे या नहीं?
हम्म
क्योंकि आप उससे कुछ देर पहले, मतलब अगर हम देखें 24 घंटे पहले आप जब बंगाल में मीटिंग करते हैं शुभेंदु अधिकारी के साथ और बीजेपी के एक राष्ट्रीय महासचिव के साथ, तो उसके बाद फिर ये अफवाहें का बाजार बहुत तेजी से गर्म हो जाता है कि चंपई सोरेन बीजेपी ज्वाइन करने वाले हैं। तो बंगाल में जो छाप लगी, बंगाल में जो मीटिंग हुई, तो क्या वो आपको टाइगर से रॉयल बंगाल टाइगर बनाएगी, या फिर जो झारखंड के अगर हम टाइगर की बात करें तो वहां पर जो टाइगर है वो अभी भी hemant soren है, क्योंकि वहां पर कई सारे सर्वे भी इस बीच में आ गए हैं, कई सारे सर्वे हैं जो ये कह रहे हैं कि वह अभी भी लोकप्रिय मुख्यमंत्री के तौर पर hemant soren है। और शायद इस बात का मालूमात, इस बात की जानकारी, इस बात की तस्दीक अब इनको भी हो चुकी है चंपई सोरेन को।
जी।
तो हो सकता है कुछ दिन मान मनोबल का दौर चले, उसके बाद फिर ये हो जाए कि ठीक है रूठे हुए थे, रूठे
या मोहित, ये भी हो सकता है कि अभी नेगोशिएशन ऑन प्रोसेस हो, अभी बातचीत चल रही हो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से, चाह रहे हो चंपई सोरेन कि हमें फिर से मुख्यमंत्री बनाया जाए अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहां पर आती है तो, क्या ये भी वजह है? क्या बीजेपी अंदर खाने से किसी तरह की जानकारी आप तक पहुंची है क्या इसको लेकर?
देखिए देखिए मैं आपको बता दूं, अगर मुख्यमंत्री बनाए जाने की बात है तो बीजेपी के पास ऑलरेडी अपने कैडर के बहुत सारे नेता हैं, चाहे बाबूलाल मरांडी की बात हो, चाहे अर्जुन मुंडा की बात हो, बीजेपी का अपना ही कैडर इतना बड़ा है, इतना ही कुनबा इतना बड़ा है कि बाहर से आने वाले लोगों को कहां एडजस्ट वो करेंगे।
हाँ।
हाँ, इतना जरूर है कि जो मुझे सूत्र बता रहे हैं कि चंपई सोरेन को यह बोला गया कि ठीक अगर आप शामिल होते हैं तो आपको गवर्नर का पद दिया जा सकता है और आपके परिवार से किसी को चुनाव लड़ाया जा सकता है, लेकिन इसके साथ ही आपको कुछ विधायकों के साथ भी शामिल होना पड़ेगा।
हम्म।
अब वो विधायक जो है उनसे भी बातचीत चल रही है, नेगोशिएशन चल रहा है कि आप ज्वाइन करना चाहेंगे कि नहीं। लेकिन स्वाति, यहां पर एक बात समझनी पड़ेगी, झारखंड में अगर हम 2019 की बात करें तो हम देखते हैं कि झारखंड में पिछले मर्तबा जब विधानसभा के चुनाव हुए थे तो नवंबर में पहला फेज शुरू हो गया था और लगभग पूरे दिसंबर चुनाव चल के झारखंड में 5 जनवरी से पहले पहले नतीजे आ गए थे। तो अगर इसी तरीके का अगर हम देखें तो इस बार भी अभी हालांकि चुनाव आयोग ने घोषणा नहीं की है, लेकिन 5 जनवरी से पहले पहले वहां पर चुनाव कराए जाने हैं।
हम्म।
और देखिए, सारे विधायक ये बात जानते हैं कि 5 साल तक क्षेत्र की जनता ने आपको जब 5 साल पहले आपको जीत के विधानसभा भेजा, आपसे बहुत सारी उम्मीदें लगाई और उन उम्मीदों को आपने कितना पूरा कर पाए या नहीं कर पाए और अभी कितना वक्त है, क्योंकि अब देखिए 2-3 महीने का वक्त है और 2-3 महीने के लिए कोई भी नेता, मैं फिर से कह रहा हूं, कोई भी नेता, कोई भी विधायक, कोई भी मंत्री अपना कम से कम सिविल स्कोर खराब करने वाला नहीं है, क्योंकि जनता की अदालत में जब आपका सिविल स्कोर खराब हो जाता है तो उसके बाद फिर जनता आपको लोन नहीं देती है।
हम्म। जी बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण बातें कही आपने मोहित, बने रहिए हमारे साथ। झारखंड से मेरे सहयोगी मधुकर जुड़ गए हैं। मधुकर, देखिए बड़ा सियासी पारा इस वक्त झारखंड का गरमाता हुआ नजर आ रहा है। चंपई सोरेन दिल्ली में मौजूद है, कहा जा रहा है कि आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल होंगे। कल ये कह रहे हैं कि भाई हम जिस पार्टी में हैं, मतलब हम जहां हैं वहीं पे रहेंगे। जरा हम आपसे समझने की कोशिश करेंगे किस तरह की हलचल आप देख रहे हैं झारखंड में इस वक्त।
देखिए आरती, कल भी और परसों भी जब हम लोगों की बात हो रही थी तो ये चीजें थी कि अब एक घंटे में शामिल हो जाएंगे, दो घंटे में। सच बात यह है कि champai soren जितना देर कर रहे हैं उतनी ही उनकी जो राजनीतिक साख है वो गिरती जा रही है।
हम्म
क्योंकि देखिए झारखंड में कल भी मैंने आरती जी आपको ये याद होगा,
मधुकर, मैं स्वाति हूँ आपके साथ जी, अपनी बात पूरी करें।
जब बात हो रही थी उस वक्त हम लोगों ने Bharat Express के मार्फत ये दर्शकों को बताया था कि जिस तरह की चर्चाएं हैं या जिस तरह की बातें कही जा रही हैं, जिस तरह की चीजें कह, कही जा रही हैं कि पूरे कोल्हान क्षेत्र में उनकी पकड़ है, तो तमाम चीजें जो है उसको वो भी टटोल रहे हैं, क्योंकि चौदह सीटें कोल्हान में हैं।
हम्म
बड़ी सामान्य सी राजनीतिक बात है ये कि चौदह सीटें हैं।
जी।
झारखंड में जिस किसी भी व्यक्ति के पास तीन से चार सीट होती है वो यहाँ का किंग मेकर बन जाता है।
हम्म
सुदेश महतो इसका बहुत बड़ा उदाहरण है कि वो शुरू वर्षों डिप्टी सीएम रहे हैं चार पांच विधायकों के साथ। तो चार पांच विधायकों की हैसियत जो है झारखंड में बहुत बड़ी बात होती है।
हम्म
अगर चौदह सीटों पर champai soren का एकाधिकार है या उनका असर है तो चौदह सीटों पर वो लड़ सकते थे, अपनी अलग पार्टी बना सकते थे।
हाँ।
अलग पार्टी बनाने से जनता का जो जनता की जो सहानुभूति उनके साथ रहती वो बीजेपी में जाने से नहीं रहती। लेकिन champai soren भी ये जानते हैं कि बहुत बहुत मुश्किल। कल भी मैंने आपसे स्वाति जी कहा था आप आ, कि आदित्यपुर वाला जो इलाका है, अपनी सीट जीतना पिछली बार उनको मुश्किल हो गया था।
हम्म जी।
तो ऐसे में चौदह सीटों पर यही सब टटोलने में उनको समय लग रहा है, क्योंकि वो भी नफा नुकसान का तो आकलन करेंगे ऐसी परिस्थिति में, क्योंकि hemant soren भी कोई बहुत तीखा बयान नहीं दे रहे हैं champai soren पर।
हम्म हम्म
कल भी उन्होंने जो कुछ भी गोड्डा पाकुड़ में कहा है वो यही बातें hemant soren ने कही है कि बीजेपी जो है परिवार में फूट डालती है, पार्टी में फूट डालती है और पैसे के लोभ में जो है चंपईदा इस तरह का करने के लिए लाचार हो गए। तो कहने का मतलब है कि बहुत तल्ख नहीं है champai soren के खिलाफ।
हम्म
तो ये चीजें हैं जो वो भी टटोलेंगे, अपनी राजनीतिक जमीन टटोलेंगे, अपनी राजनीतिक स्थिति को टटोलेंगे। अगर उनको ये विश्वास होता कि चौदह कोल्हान की सीटों पर अगर बगावत करके वो खड़े हो जाते हैं, एक नई पार्टी गठन कर लेते हैं जो झारखंड मुक्ति मोर्चा की, जिसको कहा जाए कि एक्सटेंशन ब्रांच टाइप का हो जाता, तो वैसी परिस्थिति में वो जरूर नई पार्टी बनाने पर सोचते।
हम्म जी।
और उन्होंने अपने विकल्प खुले हुए भी कहे हैं कि तीन विकल्प हैं, या तो मैं
हम्म अच्छा मधुकर, क्या बातचीत करने की कोशिश जेएमएम की तरफ से किसी ने की है champai soren से उनके दिल्ली पहुंचने के बाद? इसको लेकर कोई जानकारी सामने निकल कर आ रही है क्या? वापस मनाने की कोशिश क्या लगातार वहां पर जारी है अभी, या फिर जो उन्होंने पोस्ट किया ये बाकायदा कि भाई मेरा तिरस्कार हुआ, अपमान हुआ और उन्होंने बायो भी हटा दिया, क्या समझे इससे?
नहीं, देखिए, मान मनोवल की बात जहां तक है, मान मनोवल जरूर हुआ है और अपने अपने स्तर से लोग भी, जैसे वो कह भी रहे हैं कि गुरुजी आज स्वस्थ होते तो ऐसा नहीं होता, अब वो गुरुजी को याद कर रहे हैं।
हम्म। हाँ।
देखिए, चंपई सोरेन के साथ एक बात और भी राजनीतिक तौर पर झारखंड में जो हुआ है वो समझना चाहिए।
जी। हम्म।
तीस जनवरी जब हेमंत सोरेन जेल जाने की स्थितियां बननी शुरू हो गई थी, विधायक दल की बैठक होती है, विधायक दल की बैठक में सादे सादे कागज पर सारे विधायकों ने हस्ताक्षर कर दिए।
हम्म। हाँ।
जब सारे विधायकों ने हस्ताक्षर कर दिए, इकतीस तारीख को जब ये चर्चा हो रही थी कि कल्पना सोरेन जो है वो मुख्यमंत्री बनेंगी बनेंगी, उस वक्त हेमंत सोरेन ने उस सादे कागज पर ऊपर चंपई सोरेन का नाम लिख दिया।
हाँ। हम्म।
ये अपने आप में कम बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
अपनी पत्नी को दरकिनार करके हेमंत सोरेन ने चंपई सोरेन का नाम लिखा और अब अब चंप अब हेमंत जी के करीबी भी ये कह रहे हैं कि जितना कुछ उनको दिया, जब भरत ने खड़ाऊ रख करके शासन किया तो फिर राम के वापस आने पर विवाद कैसा?
हाँ। हाँ।
ये तरह की बातें जो है जेएमएम के लोग कह रहे हैं।
बिल्कुल मधुकर, ये महत्वपूर्ण बात कही आपने। मोहित भी हमारे साथ, हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं, जरा उनका भी रुख कर लेते हैं। मोहित देखिए, मधुकर इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि देखिए जब हेमंत सोरेन जेल गए थे उस दौरान जब बात चल रही थी कि कल्पना सोरेन को प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री ना बनाकर चंपई सोरेन पर उन्होंने भरोसा जताया और यही वजह है क्या कि चंपई सोरेन अभी चाहते हैं कि शायद कुछ ऐसी बात बन जाए पार्टी से, ये तो इंतजार किया जा रहा है उनकी तरफ से। बीजेपी की तरफ से क्या जानकारी सामने निकल कर आ रही है चंपई सोरेन के शामिल होने को लेकर, कब वो पार्टी की सदस्यता ग्रहण करेंगे, इसको लेकर कोई अपडेट है क्या आपके पास?
रही है और या जिस तरीके से बीजेपी की अभी स्थिति है वो मैं थोड़ा सा उसको साफ कर देता हूं। बीजेपी अभी भी वेट एंड वॉच की स्थिति में है और बीजेपी ये चाह भी रही है कि वहां पर, क्योंकि देखिए कोल्हान जो एरिया है वहां पर बीजेपी के पास विधायक नहीं है और कहते हैं जिस तरीके से मधुकर जी ने अभी जिक्र किया कि चौदह वहां पर सीटें हैं और चौदह सीटें इक्यासी विधानसभा वाले राज्य में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है और वो वो भी तब जब तीन चार सीटें, जैसा मधुकर जी जिक्र कर रहे हैं कि जिसके पास झारखंड में तीन चार सीटें होती हैं वो भी कहता है कि अब हम हैं बड़े वाले नेता, हमें चाहिए फुल इज्जत।
हाँ।
तो भैया ये बात बहुत सीधी सी है और जिसका जिक्र अभी थोड़ी देर पहले आपने भी किया कि कल्पना सोरेन को दरकिनार करते हुए उन्होंने चंपई सोरेन के नाम पर मुहर लगाई।
हम्म।
तो बात यह है कि इकतीस तारीख से लगाकर तीन जुलाई तक के बीच में जो कुछ भी घटनाक्रम हुआ, जो भी एक अल्प कार्यकाल आपका रहा, लेकिन कम से कम आपके ऊपर अगर शीर्ष नेतृत्व ने भरोसा जताया, आपके ऊपर हेमंत सोरेन ने भरोसा जताया, तो आप सूबे के सीएम ही कहे जाएंगे, भले ही एक छोटे कार्यकाल के लिए सही।
हम्म।
और ये सब सारी इतनी तलखियां थी, नाराजगी थी, तो आखिरकार ये पहले क्यों नहीं खुल के सामने आई? लेकिन ये तब सभी ये सारी चीजें क्यों हुई? जब आप बीजेपी, जब आप अपने ड्राइवर मुन्ना के साथ कोलकाता पहुंचते हैं, वहां पर एक होटल में मुलाकात करते हैं शुभेंदु अधिकारी के साथ, बीजेपी के वहां पर राष्ट्रीय महासचिव भी होते हैं, उनके साथ भी मुलाकात करते हैं, तो सूत्र मुझे ये बता रहे हैं कि बीजेपी चाह रही है कि champai soren अकेले ना आए, अपने साथ कम से कम कुछ विधायकों का समर्थन भी लेकर आए, क्योंकि ये होता है, क्योंकि जब कहीं टीम लीडर मूव करता है तो उसके साथ साथ कम से कम एक टीम भी होती है जो ये उसकी स्ट्रेंथ को दिखाती है कि आपके कहने पर इतने लोग मेरे पीछे चल सकते हैं।
हम्म।
वो स्थिति अभी साफ होती नहीं दिख रही है और उसकी वजह यह है।
बिल्कुल, देखिए दोनों ही पार्टियां वेट एंड वॉच की स्थिति में हैं। champai soren भी वेट एंड वॉच की स्थिति में है और ये जो इंतजार है कब खत्म होता है देखना महत्वपूर्ण होगा, क्या डिसीजन champai soren की तरफ से लिया जाता है। बहुत शुक्रिया आपका मोहित तमाम जानकारियों के लिए। मधुकर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियां साझा करने के लिए।